तो कैसे हैं आप लोग? नवरात्रि आने वाली है। आ, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोगों ने सब तैयारियाँ कर ली होंगी अच्छे से, और तैयारियों के साथ साथ ढेर सारे पकवानों की भी तैयारियाँ की होंगी कि क्या-क्या बनाना है। तो मैंने सोचा मैं क्यों पीछे रहूँ, तो मैं भी आपके साथ शेयर करने आ गई हूँ मखाने की खीर व्रत वाली, और इसको मैं आज हांडी में बनाऊँगी। रेसिपी शुरू करने से पहले फ्रेंड्स एक इंपॉर्टेंट काम, अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ में जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी रेसिपी टाइमली मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं कि इसको बनाने में क्या-क्या तैयारियां करनी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने आग जला ली है और आग ये थोड़ी अच्छे से जब बन जाएगी उसके बाद ही आगे का काम होगा। और फ्रेंड्स मेरे वीडियो को लाइक कर लें, लाइक करने में कोई भी कंजूसी ना करें। तो ये देखिए आग अच्छे से बन गई है। इसके बाद में यहाँ पर ये एल्यूमिनियम का पैन है जो बहुत ही मोटी तली वाला है, कुकर का जो मटेरियल होता है उसी मटेरियल का है, तो इसमें बनाने में आपको कोई भी हार्म नहीं होगा। उसके बाद यहाँ पर मैंने शुद्ध देसी घी यूज किया है और ये मखाने डाल दिए हैं। मखाने की खीर जब भी आप बनाएं उससे पहले मखानों को एक बार तल लें। एकदम आपको कलर इसका नहीं चेंज करना है, बस इतना करना है कि ये हल्के से क्रंची हो जाएं और इनको लगातार चलाते रहें क्योंकि ये बहुत हल्के होते हैं तो बहुत जल्दी से जल जाते हैं। तलने के बाद इस तरह से हाथ से तोड़ लें। अगर आप मिक्सर में इसको पीसना चाहते हैं तो बहुत ही ध्यान से करें क्योंकि बहुत जल्द ही इसका पाउडर बन जाता है, फिर ये खीर बनाने लायक नहीं रहेगा। तो हाथ से मैंने मखाने तोड़ लिए हैं। इसके बाद में ये बॉयल किया हुआ दूध है, अच्छा गाढ़ा। और आप खीर बनाएं जब भी किसी भी तरह की खीर बनाएं तो उसमें आप गाढ़ा दूध यूज करें। अगर पैकेट वाला आप दूध यूज कर रहे हैं तो उसमें फुल क्रीम मिल्क का ही यूज करें, खीर तभी अच्छी बनेगी। और अगर आपके पास मलाई हो तो आप इसमें मलाई भी ऐड कर सकते हैं। मैंने नहीं की है क्योंकि ये दूध ऑलरेडी बहुत गाढ़ा था, भैंस का दूध है ये। और दूध में अच्छे से जब बॉयल आ गया है उसके बाद में यहाँ पर चीनी डाली है। चीनी वज़न में 250 ग्राम है और दूध 1.5 लीटर के करीब है। तो चीनी गल चुकी है। इसके बाद में ये मखाने आप देख सकते हैं इस तरह से तोड़े गए हैं। कुछ मखाने आप साबुत भी रहने दें, सारे मखाने ना तोड़ें।
और ये कुछ ड्राई फ्रूट्स हैं, जैसे गरी थी उसको कस लिया है, पिस्ता को हल्का हल्का सा खलबट्टे में कूट लिया है और इसी तरह से काजू को भी कूट लिया था। बादाम को आप चाकू से पतला पतला काट सकते हैं। उसके बाद में चिरौंजी है, चिरौंजी को भी खलबट्टे में कूट कर डालें, हल्की सी कूटनी पड़ेगी चिरौंजी आपको। और फिर इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाला है। इलायची पाउडर आप हमेशा फ्रेश ही यूज करें, तभी उसका टेस्ट और फ्रेगरेंस ज़्यादा अच्छी आएगी। तो सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद में हांडी को ढक देंगे और इस तरह से इसको बीच-बीच में खोल के चलाते रहेंगे। और आंच को आपको धीमा ही रखना है ताकि इसमें धीमी धीमी बने, तो इसमें जो हांडी का सौंधापन निकल के आएगा उसका टेस्ट जो है वो बहुत ही अलग होगा। ये देखिए कितनी गाढ़ी खीर है। फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर एक चीज़ आपको बताना भूल गई थी। मैंने यहाँ पर किशमिश भी डाली है, तो किशमिश को ध्यान में रखकर ही आपको चीनी डालनी है क्योंकि किशमिश भी मीठा करती है। तो ये लीजिए आपकी मखाने की vrat Vali kheer बनकर तैयार है। और आपको देखकर ही लग रहा होगा कि ये कितनी अच्छी बनी है। और मखाने की खीर तो टेस्टी होती ही है, लेकिन आप अगर मेरी तरह से बनाएंगे तो ये और ज़्यादा टेस्टी होगी। बस खीर बनाने के लिए आपको थोड़ी सी सावधानियां रखनी है कि makhana जब आप तोड़ें या फिर मिक्सर में पीसते हैं तो ये एकदम महीन पाउडर नहीं बनना चाहिए। जिस तरह से मैंने किया है उसी तरह से आपको रखना है। और दूध जो है आपको फुल क्रीम मिल्क ही यूज करना है, गाढ़ा दूध यूज करना है। तो ये देख सकते हैं आप, लास्ट में मैंने यहाँ पर थोड़े से रोज़ पेटल्स का यूज किया है। ये कम्प्लीटली ऑर्गेनिक हैं और मेरे गार्डन के ही हैं। तो इस तरह से आप इसको गार्निश भी कर सकते हैं। और आपको अगर पूरा देसी स्टाइल फील देना है तो दूसरी सर्विंग मैंने यहाँ पर मिट्टी के बॉल में की है, तो वो भी आप देख लीजिए। ये देखिए, इस पर भी थोड़े से रो-, रोज़ पेटल्स जो हैं उनको स्प्रिंकल कर दिया था। तो आपको जैसे भी अच्छी लगे उस तरह से आप इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं। ये देखिए, तीसरा ये बोन चाइना का मटका है, इसमें मैंने किया है। तो जो भी आपको अच्छा लगे तीनों में से आप उस तरह से इसकी प्लेटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक अपना खूब ख्याल रखें। नमस्कार, राधे राधे।